क्या आप मानेंगे कि इसमें तेल घी नहीं पड़ा है?
हेलो फ्रेंड, और आज हम बनाने वाले हैं besan ki barfi, वो भी बिना तेल घी के। तो चलिए देखते हैं आज की recipe.
यहाँ पर मैं मेज़रमेंट कप का इस्तेमाल कर रही हूँ और बेसन मैंने हाफ़ कप लिया है। इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। जब आप बेसन को ड्राई रोस्ट करते हैं तो इसे लगातार चलाएँ और देखेंगे कि छोटी-छोटी गुलठियाँ बन जाती है। तो जब ये भुन जाए तब हम इसको थोड़ा सा ठंडा करके छन्नी से छान लेंगे। ये बहुत इम्पॉर्टेंट प्रोसेस है क्योंकि अगर आप छन्नी से नहीं छानेंगे तो ये गुलटियाँ आपके मिठाई में दिखेंगी, जो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। और इसे हम एक प्लेट में रख लेंगे। अब पैन को हम चढ़ा करके उसमें डालेंगे ब्राउन Sugar मैंने यूज़ किया, आप किसी भी टाइप का गुड़ भी डाल सकते हैं, चीनी भी ऐड कर सकते हैं और पानी डाला है। तो जितना आपने बेसन लिया था उसका हाफ से भी कम ही चीनी आपको लगेगा और पानी हाफ से थोड़ा ज़्यादा लगेगा। हमें चीनी का चाशनी नहीं बनाना है, बस उसे थोड़ा सा बॉयल करना है और जब वो बॉयल हो जाए तब हम इसमें खोआ डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने जितना बेसन लिया था उतना ही खोआ डाला है और उसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। फिर हम रोस्ट किए हुए बेसन को इसमें डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और देखेंगे कि धीरे-धीरे ये इसमें बिल्कुल घुल जाएगा और बहुत ही अच्छा सा एक शेप ले लेता है, डो बन जाता है। यहाँ पर मैंने नेचुरल कलर रखा है, आप चाहे तो इस टाइम पे फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं और इसको येलो कलर में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब हम गैस को बंद करके एक ट्रे लेंगे और उसे घी से ग्रीस करके उसके ऊपर हम बेसन के डो को डाल करके फ्लैटन करेंगे। इसे हम रूम टेम्परेचर पे भी सेट होने रख सकते हैं या फिर फ्रिज में भी आप सेट कर सकते हैं एक घंटे के लिए। ऊपर से हमें इसे गार्निश करना है स्लाइस किए हुए आलमंड से। इसका स्वाद काफ़ी ऑथेंटिक है, मुंह में जाते ही घुल जाता है, बहुत अच्छी मिठाई है। अब ये पूरी तरह से सेट हो चुका है तो हम इसमें कट लगाएंगे। देखने में ही टेम्पटिंग है और सच मानिए तो जब ये कट करके मैंने अपने परिवार में इसे जब दिया तो ये हाथों हाथ ख़त्म हो गया और बहुत अच्छा स्वाद था, सबने काफ़ी तारीफ़ की। तो आप इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करें। देखिए इसको मैं आपको तोड़ के दिखाऊंगी कि कैसा दिख रहा है। ये बहुत ही सॉफ्ट है और बेसन का क्रंच भी है इसमें बिल्कुल। अगर इसके स्वाद को मैं डिफ़ाइन करूँ तो ये मैसूर पाक की तरह लग रहा है, बस इसमें घी नहीं है लेकिन स्वाद बिल्कुल वैसा ही है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और इसी तरह के healthy recipe जानने के लिए मुझसे जुड़े रहिए एंड एंजॉय।